ਓ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਓ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਭਰੀ ਹੋਈ ਬੰਦੂਕ ਨੀ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਭਰੀ ਹੋਈ ਬੰਦੂਕ।
बिल्डर्स कैसे हो आप सब? तो बिल्डर्स आज हम लोग बात करने वाले हैं weight gain के ऊपर। गाइस मैंने एक वीडियो बनाई थी weight gain के ऊपर काफ़ी साल पहले। तो गाइस उस वीडियो को काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया और बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था मुझे, और कुछ कमेंट्स उसमें ऐसे भी थे कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पीनट बटर सिर्फ आप weight loss के लिए ही यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं उन लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि गाइस पीनट बटर दोनों कंडीशंस में आप यूज़ कर सकते हैं, weight gain और weight loss में भी। तो अगर आप weight gain करना चाहते हैं तो गाइस weight gain के लिए आपको क्या चाहिए रहता है, आपको हाई कैलोरी चाहिए रहती है, भले वो आप किसी अपनी डाइट से ले या फिर किसी सप्लीमेंट के। अब मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे आप किसी गेनर का यूज़ करते हैं, मेरे पास यहाँ पे गेनर है, सिर्फ मैं आपको एज आ दिखा रहा हूँ, इसको किसी मैं कंपनी को प्रमोट नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पे ये गेनर है गाइस। गाइस अगर इसकी मैं सर्विंग की बात करूँ तो गाइस इसके अंदर पाँच स्कूप दिए गए हैं, जिसको पाँच चम्मच आपने लेने हैं एक टाइम में। उसके अंदर जो कैलोरी दी गई है एट थर्टी तक है, आठ सौ तीस तक कैलोरी है। अब आठ सौ तीस कैलोरी इस सप्लीमेंट में है, लेकिन इससे भी ज़्यादा कैलोरी मिलती है आपको और भी सप्लीमेंट्स के अंदर। अब यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस कीजिए, आपको यहाँ पे एक चम्मच के अंदर इतनी हाई कैलोरी मिल रही है, जिसकी वजह से आपका वजन बढ़ता है। अब पीनट बटर में क्या होता है, पीनट बटर में अगर आप उसको एक लिमिट के साथ यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि अगर अब मैं हम थर्टी ग्राम दो चम्मच स्पून की बात करें, अगर दो चम्मच लेते हैं आप पीनट बटर के और साथ में आप स्लाइस ब्रेड ब्रेड वगैरह लेते हैं, ब्राउन ब्रेड या कोई भी ब्रेड आप यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको जो सर्विंग जो रहती है दो स्पून की ऑलमोस्ट तीस से बत्तीस ग्राम तक होती है, जिसके अंदर आपको एक सौ नब्बे तक कैलोरी मिलती है, एक सौ नब्बे तक कैलोरी। फैट होती है सोलह ग्राम तक, कार्बोहाइड्रेट होती है ऑलमोस्ट आठ ग्राम तक, और प्रोटीन गाइस सेवन ग्राम, ग्राम तक होता है। तो गाइस ये एक लिमिट है, दो स्पून। अगर आप दो स्पून डेली यूज़ कर रहे हैं weight loss के लिए तो परफेक्ट है, आप जरूरत से ज़्यादा कैलोरी नहीं ले रहे तो आपका weight gain होने का कोई सवाल ही नहीं है। लेकिन अगर आप उसी पीनट बटर की दिन में तीन से चार बार सर्विंग लेंगे और उसको मिल्क के साथ यूज़ करेंगे तो गाइज उसकी जो इंटेक है आपकी सर्विंग की वो बढ़ती है और आपका वेट भी ज़रूर गेन होगा, क्योंकि पीनट बटर के अंदर आपको फैट मिलती है, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होती है, हाई कैलोरी है जो आपकी weight gain करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। जैसे मैंने आपको बताया कि थर्टी ग्राम के अंदर, थर्टी ग्राम पीनट बटर के अंदर आपको सोलह ग्राम तक फैट मिलती है, जो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है और ये आपकी weight gain करने के लिए काफ़ी हेल्प करती है। लेकिन अगर आप उसको स्मार्टली तरीके से यूज़ कर रहे हैं, आप weight loss कर रहे हैं, तो आप ब्रेकफास्ट में दो से तीन चम्मच ऐड कर लो और उसके बाद आप यूज़ नहीं है आपको, लेकिन मिल्क के साथ बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। अगर आप मिल्क के साथ यूज़ कर रहे हो तो आप weight gain में जा रहे हो। तो ये सवाल उन लोगों को ज़रूर शायद आंसर मिलेगा कि जो लोग मुझे ये पूछ रहे थे कि यार पीनट बटर थे तो सिर्फ हम weight loss करने के लिए यूज़ होता है, उससे weight gain कैसे होता है। तो ये आप जरूर ध्यान रखिए कि जब भी आप पीनट बटर को मिल्क के साथ ऐड करते हैं, मेरी वीडियो में मैंने यही बताया था कि आप पीनट बटर को मिल्क के साथ यूज़ करेंगे तो वो आप इजीली weight gain कर सकते हो, क्योंकि मिल्क के अंदर भी हेल्दी फैट होती है, कार्ब्स होते हैं, प्रोटीन होता है। हालांकि प्रोटीन का हमारे weight gain से कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन कार्बो जितने ज़्यादा आप कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, हाई कैलोरी लेते हैं, फैट लेते हैं, तो गाइज उससे आपका जरूर weight gain होता है। Weight gain का मतलब ये होता है कि गाइज आप एक बल्कि टाइप होना चाहते हैं, आप थोड़ा मास गेन होना चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल फैटी हो जाओ, इधर से आपकी साइड में से कुछ भी निकल रहा है, तो वो सब मतलब मैं जरूर बताऊंगा कि वो सब चीज़ें ज़रूरी नहीं है करनी। Weight gain मतलब आपका मास गेन होना चाहिए, स्मार्टली तरीके से आप अपना weight gain कर सकते हैं। तो आप वेट पीनट बटर को आप weight loss में और weight gain दोनों कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं। बस आपको तरीका पता होना चाहिए कि आपने कैसे यूज़ करना है। आप दिन में एक से दो चम्मच की सर्विंग ले रहे हैं तो आप weight gain loss के लिए ज़रूर ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जरूरत से ज़्यादा ले रहे हैं तो आप weight gain ज़रूर कर सकते हैं, उससे weight gain ज़रूर होगा आपका अगर आप मिल्क के साथ उसको यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस पीनट बटर बहुत ही हेल्दी है और काफ़ी अच्छा है हमारी हेल्थ के लिए। हमें जरूर इसको अपनी डाइट में ऐड करना चाहिए। अगर आपने डाइट में अभी तक ऐड नहीं किया तो आप जरूर ट्राई कीजिए, आपको जरूर ऐड कीजिए अपने दोनों कंडीशन जो आपका फोकस है आप उसमें इसको ऐड करके अपना weight gain या weight loss जरूर कर सकते हैं। तो ध्यान रहे कि weight gain करने के लिए आपको इसको मिल्क में यूज़ करना है, या फिर आप मिल्क में यूज़ नहीं करना चाहते तो आप ब्रेड के ऊपर, ब्राउन ब्रेड या रोटी के ऊपर ऐड करके थोड़ा सा बनाना, एक दो बनाना साथ में ऐड करके आप weight gain कर सकते हैं। क्योंकि इससे क्या होगा कि आपको एक हाई कैलोरी मिल जाएगी आपके खाने के, आपको जो भी खाना खाते हैं आपको उसके अंदर कैलोरी है और ये आपकी जो कैलोरी है उसको और इंक्रीज कर देगा, जिससे आप अपना weight gain कर सकते हैं। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। होप आप लोगों को ये वीडियो भी पसंद आने वाली है। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो।